उत्तर प्रदेश से इस वक्त एक बड़ी खबर आ रही है समाजवादी पार्टी के अध्यक्ष अखलेश यादव के काफिले में शामिल 6 गाडियां हाथसे की शिकार हो गई है इस घटना में कई लोग खायल बताये जा रहे हैं घायलों को एम्बूलेंस से नज़्दी की अस्पताल पहुचाया गया है पता चला है कि यह हाथसा हरदोई में हुआ है यह हाथसा तब हुआ जब अखलेश यादव अपने काफिले के साथ एक शादी समारों में शिर्कत करने जा रहे थे प्राप्त जानकारी के अनुसार फरहत नगर रेलवे क्रॉसिंग के पास अखलेश यादव के काफिले के सामने कोई व्यक्ति आ गया जिसके खारण यह हाथसा हुआ बहरहाल आपकी जानकारी के लिए बता दे कि समाजवादी पार्टी की ओर से लगातार हिंदुगों के पवित्र धर्मग्रंत रामचरित मानस पर सवाल उठाये जा रहे थे और रामचरित मानस का अपमान भी किया जा रहा था सपा नेता स्वामी पसाद मौरे ने जब रामचरित मानस पर सवाल उठाये तो सपा में उनका प्रोमोशन कर उन्हें महासचिव बना दिया गया बहराल इतना सब कुछ होने के बावजूद भी स्री राम के मानने वाले लोगों ने हासे में घायल लोगों के शिग्र स्वास्त लाप की कामना की है अरा इपो डेल भी याद ए रगां धिला के जोड़ कांटिलाके जोड़ कांटिलाके